Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 28th of September 2023. तो गाइस आज है तारीख 28 सितंबर 2023 और है थर्सडे। देखेंगे आज के important news and editorial discussion को, लेकिन लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और केवल इसी लेक्चर का पीडीएफ यहाँ पर नहीं मिलता है, इसके अलावा जो डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ होता है, डिजिटल नोट्स होते हैं हमारे, वो सारी की सारी चीज़ें इस ग्रुप में आपको मिल जाती हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है चिंचोली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इसको अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2016 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पे हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन में पूछा जाता है कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. आपको यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं इनको सबसे पहली बार लाया गया था 1972 में एक ग्लोबल थिंक टैंक है जिसका नाम है क्लब ऑफ रोम, उसके थ्रू। सेकंड स्टेटमेंट बोलता है कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं इनको हमें 2030 तक अचीव करना है। तो दोनों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? Option number A one only, option number B two only, option number C दोनों सही हैं, या ऑप्शन नंबर डी दोनों के दोनों गलत हैं। तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को उसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूँ। बाय द वे, इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। अब थंबनेल में जो मैंने मेंशन कर रखा है, आप सोच रहे होंगे यार रियल है या नहीं है। देखो बिल्कुल रियल है। इस चैनल पर स्टार्टिंग से जो भी वीडियोस मैंने बनाए हैं उनमें कभी भी मैंने कोई फेक न्यूज़ यहाँ पर शेयर नहीं की है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये जो आर्टिकल की हम बात कर रहे हैं जो थंबनेल में मेंशन किया गया है, The Hindu newspaper ने इसको डिटेल से पब्लिश किया है। क्या है? Anti cancer jab taking seven minutes to administer rolled out in England. तो यहाँ पे जो यूके है, यूनाइटेड किंगडम, ये दुनिया का पहला देश बन चुका है जिनके पास में एक इंजेक्शन आ चुका है और उस इंजेक्शन से सात मिनट के अंदर अंदर जो कैंसर की प्रॉब्लम है उसका ट्रीटमेंट दिया जा सकेगा, वो ट्रीटमेंट शुरू हो सकेगा। ओनली सेवन मिनट्स। और ऐसे आर्टिकल्स अगर आप सर्च करोगे तो आपको हज़ारों आर्टिकल मिलेंगे, हिंदी, इंग्लिश, नेशनल, इंटरनेशनल सभी आर्टिकल्स के अंदर जो इसकी चर्चा है वो पिछले कुछ समय से हो रही है। और काफ़ी सारा कन्फ्यूजन भी क्रिएट हो चुका है इस आर्टिकल को लेकर कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। मतलब ये इंजेक्शन तैयार किया गया है, किस बेसिस पे तैयार किया गया है, क्या था ये पहले मैटर, पहले भी इस प्रकार की चीज़ें थी हमारे पास। तो वो पूरा का पूरा जो कन्फ्यूजन है वो दूर हो जाएगा। बिल्कुल सिंपल तरीके से मैं आपको समझा दूंगा, उसी के लिए हमारा चैनल जाना जाता है।
चलो अब बात यहाँ पर यह है कि एंटी कैंसर जैब यानी कि जो कैंसर की बीमारी है, अब सबसे पहली बात दोस्तों जो ये कैंसर है वो अलग-अलग प्रकार के होते हैं। बहुत सारे प्रकार के जो कैंसर है उनका ट्रीटमेंट हमारे पास में अवेलेबल है, लेकिन कुछ कैंसर ऐसे भी हैं जिनका ट्रीटमेंट आज के समय में अवेलेबल नहीं है। अब जो ये ट्रीटमेंट की बात कर रहे हैं कि सेवन मिनट के अंदर ट्रीटमेंट शुरू होगा, तो ये जो बेसिकली कौन-कौन से कैंसर हो सकते हैं, किनके ट्रीटमेंट की हम बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे lung cancer, breast cancer, liver cancer और ब्लैडर कैंसर, इन कैंसर्स की बात की जा रही है, जिसमें से लंग कैंसर भी काफ़ी ज़्यादा कॉमन देखने को मिलता है लोगों में। तो अगर इस कैंसर का कोई पेशेंट है तो उनके लिए एक बहुत अच्छी एक जो ट्रीटमेंट है उसकी शुरुआत हो रही है। मैं आपको बता दूं ये जो एंटी कैंसर वाला जो इंजेक्शन तैयार किया गया है, ये तैयार किया गया नेशनल हेल्थ सर्विसेज के through. National health service basically England का ही अपना एक publicly funded health care system है। बोला गया है इस एनएचएस के थ्रू कि ये जो इंजेक्शन है ये कम से कम सात मिनट लेगा अपना काम शुरू करने में, क्योंकि दोस्तों कैंसर में क्या होता है आपको पता है कि जो हमारे सेल्स हैं वो एबनॉर्मल ग्रो करने लगते हैं। एबनॉर्मल तरीके से यहाँ पर सेल्स की जब ग्रोथ होती है तो वो कैंसर कहलाता है। फॉर एग्जांपल जैसे कई सारे लोगों को ट्यूमर हो जाता है, आप ट्यूमर यहाँ पर पहली स्टेज कह सकते हो, वही ट्यूमर क्या होता है कैंसर में बदल जाता है। तो वो स्टेजेस जो है उसकी बढ़ती चली जाएंगी और जैसे जैसे हम लोग आगे स्टेजेस पे चले जाएंगे, फॉर एग्जांपल थर्ड स्टेज पे चले गए तो कहीं ना कहीं वो कैंसर जानलेवा बन गया, उसका ट्रीटमेंट फिर कहीं ना कहीं इम्पॉसिबल सा हमको देखने को मिलता रहता है। ठीक है, तो कैंसर में क्या होता है, जो हमारी सेल्स हैं जब उसकी एबनॉर्मल ग्रोथ होने लगती है, ठीक है, उसी एबनॉर्मल ग्रोथ को हमें कंट्रोल करना पड़ता है और उसी एबनॉर्मल ग्रोथ को कंट्रोल करने के लिए हमारे पास बहुत सारी जो थेरेपीज़ हैं वो ऑलरेडी आ चुकी हैं। बहुत सारे ट्रीटमेंट, मतलब आज से अगर आप लोग पंद्रह बीस साल पहले देखोगे तो इतने सारे ट्रीटमेंट्स उस समय पर अवेलेबल नहीं थे। लोग सोचते थे ये एक ऐसी बीमारी है जो कि कभी ठीक नहीं हो सकती, लेकिन धीरे धीरे करके जिस तरीके से हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, टेक्नोलॉजी और इनोवेशंस यहाँ पे लगातार हो रहे हैं, लगातार बहुत सारे ट्रीटमेंट्स आ चुके हैं। कई सारे ट्रीटमेंट के बारे में आपने सुना होगा, for example radiation therapy, chemotherapy, है ना। अब ये थेरेपी का मेन काम यही होता है कि जो ये एबनॉर्मल सेल्स हैं, इन एबनॉर्मल सेल्स को कंट्रोल किया जा सके, इनको रोका जा सके, है ना। इस प्रकार से यहाँ पर कई सारी मतलब सर्जरी प्रकार की थेरेपीज की जाती हैं, लेकिन वो बॉडी के इंटरनली की जाती हैं, बॉडी के अंदर से काम करती हैं। यहाँ पर बाहर से एक इंजेक्शन दिया जा रहा है, उस इंजेक्शन के माध्यम से एक इंसान अपने कैंसर को ठीक कर सकता है। समझ गए? तो ये थोड़ा सा यहाँ पर आपको एक डिफरेंस देखने को मिल जाता है। और इससे होगा क्या, एक तो इंजेक्शन जल्दी जल्दी दिए जाएंगे तो ज़्यादा कैंसर के पेशेंट्स को ट्रीटमेंट दिया जा सकेगा। दोस्तों एक अच्छी बात ये भी निकल कर आई है इसी के साथ कि इस वैक्सीन को अप्रूवल मिल चुका है एम एच आर ए की साइड से। एम एच आर ए क्या है? Medicine and health care products regulatory agency. तो इसने अप्रूवल दे दिया। और ये एम एच आर ए मतलब बॉडी है क्या? ये बॉडी यूके की ही एक स्टेट एजेंसी रिस्पॉन्सिबल है, यानी कि इसके पास में ये जिम्मेदारी है कि इंश्योर करना कि जितनी भी दवाइयाँ, जितने भी मेडिकल डिवाइसेस है वो सेफ हो, ठीक है। और ये अप्रूवल देने के बाद में, टेस्टिंग करने के बाद में यहाँ पर उसको आगे बढ़ाते हैं। अब धीरे धीरे क्या होगा कि जो ये इंजेक्शन है ये दुनिया भर में यूज़ होने लगेगा।
अब क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि ये इंजेक्शन है क्या और कैसे काम करेगा, मैं आपको बताता हूँ। कैंसर को ठीक करने के लिए एक और थेरेपी दी जाती है, जैसे मैंने आपको कई सारी थेरेपीज़ के नाम बताए ना, radiation therapy, chemotherapy, stem cell therapy, ये सारी थेरेपीज़ होती हैं। इसमें एक और थेरेपी आती है जिसका नाम है इम्यूनोथेरेपी, और इस इम्यूनोथेरेपी के अंदर में एक दवा दी जाती है जिसका नाम है एंटीजोलीजुमाब। ठीक है, अब ये एंटीजोलीजुमाब दी कैसे जाती है? इस तरीके से ड्रिप के माध्यम से, जैसे हॉस्पिटल के अंदर बॉटल वगैरह चढ़ाई जाती है ना, ऐसे यहाँ पर एंटीजोलीमुबाब। अब ये जो एंटीजोलीजुमाब है ना, ये मार्केट में किस नाम से बिकती है, ये आप देख पाओगे टेसेंट्रिक के नाम से ये मेडिसिन बिकती है। अब इसको इस तरीके से हॉस्पिटल में एक पेशेंट को लेटाकर ड्रिप के माध्यम से चढ़ाया जाता है, और ड्रिप के माध्यम से चढ़ाते चढ़ाते कभी कभी यहाँ पर पेशेंट की नस मिलती है, कभी नहीं मिलती है, तो उसमें भी प्रॉब्लम्स है, तो बहुत घंटे भर लग जाते हैं इस पूरे प्रोसेस को आगे कंटिन्यू करने में। आधे घंटे से लेकर एक घंटा, उससे भी ज़्यादा समय लग जाता है कभी कभी यहाँ पे ये जो पूरी दवाई है इसको बॉडी के अंदर में डालने में। अब क्या हुआ है, इसी दवा का इंजेक्शन तैयार कर लिया गया है, इसी का इंजेक्शन तैयार हो चुका है, ध्यान रखना, यानी कि वही है, बस खाली अब इसको बाहर से इस इंजेक्शन के माध्यम से दिया जा सकेगा। यानी हमारी जो त्वचा है, जो स्किन है, उसके अंदर सीधा यहाँ पर एक इंजेक्शन डाला जाएगा और उससे यहाँ पर ये दवा सीधा बॉडी के अंदर में डाल दी जाएगी। इससे क्या होगा, जो ये पूरा का पूरा ट्रीटमेंट है वो एक तो इसकी स्पीड बढ़ जाएगी। ठीक है, यहाँ पे बोला जा रहा है कि भाई जैसे कि यहाँ पे नॉर्मल तरीका जो होता है ना, इस तरीके से जो ये ड्रिप के माध्यम से दवा दी जाती है बॉडी के अंदर में, इससे कहीं ना कहीं 75% इफेक्टिव होगा डायरेक्ट इंजेक्शन के माध्यम से ये दवा बॉडी के अंदर देने में, और बहुत ज़्यादा स्पीड से भी यहाँ पर काम चलेगा, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है। फिर ये दवा बॉडी के अंदर में जाकर क्या करेगी, ये एंटीजोलीजुमाब का मेन मकसद यही होता है कि बॉडी के अंदर जाने के बाद में जो भी कैंसर वाले सेल्स हैं उन सभी कैंसर सेल्स को ढूंढ ढूंढ कर मारना, क्योंकि सेल्स की एबनॉर्मल ग्रोथ हो गई है, वही एबनॉर्मल ग्रोथ हमें हटानी है, तो उसको हटाने के लिए यहाँ पर वो जो एबनॉर्मल सेल्स हैं उनको ढूंढ ढूंढ कर मारने का ये काम करती है। और मैं आपको बता दूं ये काम कैसे करेगी एग्जैक्टली। देखो, कोई भी पर्सन है, अगर उसका इम्यून सिस्टम बहुत कमज़ोर है तो छोटी से छोटी और हल्की से हल्की बीमारी उसके लिए जानलेवा बन सकती है, सबको पता है ये बात। अब दोस्तों यहाँ पर ये जो एंटीजोलीजुमाब है ना, ये एक इम्यूनोथेरेपी ड्रग है, यानी इस इम्यूनोथेरेपी के दौरान ये दवाई दी जाती है। लेकिन अभी तक ये केवल ऐसे ड्रिप वाले सिस्टम के थ्रू दी जा रही थी, लेकिन अब इस तरीके का इंजेक्शन तैयार कर लिया गया है कि सीधा सात मिनट के अंदर अंदर आपके बॉडी में एक इंजेक्शन दिया जाएगा, जिससे ये दवा सीधा बॉडी के अंदर एंटर कर जाएगी। और एंटर करने के बाद में जो भी कैंसर का पेशेंट होगा उसका जो इम्यून सिस्टम है उसको और ज़्यादा पावरफुल बना देगी, और वो इम्यून सिस्टम फिर कैंसर के जो भी सेल्स होंगे, जो भी यहाँ पर डिजास्टर सेल्स हैं, जो एबनॉर्मल सेल्स हैं, जो ग्रो हो रहे हैं एक्स्ट्रा सेल्स, उनको ख़त्म करने के लिए यहाँ पर ये जो दवा है वो काम करना शुरू कर देगी। समझ गए? तो यहाँ पर सेवन मिनट्स के अंदर अंदर ट्रीटमेंट शुरू हो जाता है, आप ऐसा कह सकते हो। और मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ ये कौन से कैंसर के पेशेंट्स के बारे में बात की जा रही है। Lung cancer, breast cancer, liver cancer और ब्लैडर कैंसर के पेशेंट्स के लिए यहाँ पर ये जो ट्रीटमेंट है उसको अवेलेबल करवाया गया है।
साथ ही साथ बोला जा रहा है कि ये जो एटोली सॉरी एटेजोलिजुमाब है इसको कीमोथेरेपी के साथ में भी हम दे सकते हैं कंबाइन करके। और इसको लेकर बहुत सारे अलग अलग जो भी यहाँ पे कह सकते हो हेल्थ सेक्टर के अंदर बॉडीज़ हैं, जो बहुत ही नामी बॉडीज़ हैं दुनिया भर में, है ना, उन्होंने अपनी साइड से जो है काफ़ी कॉन्ग्रेचुलेट किया है, बहुत सारे अच्छे अच्छे मैसेजेस कर रहे हैं कि ये बहुत अच्छी चीज़ है कि यार कैंसर का जो पेशेंट है उसकी जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है उसको हम अच्छी तरीके से मेंटेन कर सकते हैं, जो ट्रीटमेंट है उसकी स्पीड को बढ़ा सकते हैं, मैक्सिमम पेशेंट्स को ट्रीटमेंट एक साल के अंदर दिया जा सकता है। ठीक है, तो ये पूरा का पूरा जो प्रोसेस है ये आपको देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों बस यहाँ पर यही डिफरेंस है, बस उसका एक इंजेक्शन तैयार किया गया है जिसका काम करने में बस खाली सात मिनट लगने वाले हैं। ठीक है, तो ये पूरा का पूरा हमारा हुआ न्यूज़ आर्टिकल कंप्लीट, क्लियर हो गया, हर चीज़ समझ में आ गई। ना आगे आता है अभी इस टॉपिक को, यानी ये वाला जो पॉइंट है इसको मैं बाद में बताऊंगा। ठीक है, पेड ग्रुप्स के बारे में आपके काम की बात है, इसको बाद में सुनना। उससे पहले हमारे पास में एक और आर्टिकल और इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। पेज नंबर वन पर जीएस पेपर नंबर टू पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से रेलिवेंट आर्टिकल है। मणिपुर की सरकार है, देखो मणिपुर जो स्टेट है हमारा वो लंबे समय से न्यूज़ में बना हुआ है और कई सारे आर्टिकल्स ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूँ, कई सारे एडिटोरियल्स कवर कर चुका हूँ। तो अभी मणिपुर में कुछ दिनों पहले इंटरनेट को वापस से लाया गया, क्योंकि पिछले कुछ समय से इंटरनेट यहाँ पे बैन था। इंटरनेट को जैसे ही यहाँ पर चालू किया गया वापस से प्रोटेस्ट शुरू हो गया। और क्योंकि बीच में कुछ स्टूडेंट्स वगैरह की यहाँ पर जो डेड बॉडीज़ हैं उनकी जो फोटोज़ हैं वो वायरल हुई थी, वो जो पर्टिकुलर इशू है वो यहाँ पर न्यूज़ में देखने को मिल रहा है। खैर मैं आपको मेन मुद्दा बता रहा हूँ कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है, हमारे एग्जाम के लिए क्या चीज़ रेलिवेंट है। तो यहाँ पे बात ये की जा रही है कि दोस्तों यहाँ पे क्या हुआ कि वापस से प्रोटेस्ट स्टार्ट हो गए और वापस से प्रोटेस्ट स्टार्ट होने के बाद में जो आर्म फोर्सेज हैं उनके साथ में झड़प हो गई नॉर्मल स्टूडेंट्स की, और ये प्रॉब्लम लगातार बढ़ती चली जा रही है। ये आप देख पाओगे जो सिक्योरिटी पर्सनल है, जो हमारी आर्म्ड फोर्सेस हैं, वो आंसू वाली जो गैस है वो छोड़ रही है प्रोटेस्टर्स के ऊपर। ये जो वीडियो है ना, ये जो वीडियो आप देख पाओगे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, ये कल का वीडियो है जहाँ पर इस तरीके से ये जो भीड़ है इनको टैकल किया जा रहा है। अब ये जो स्थिति है वो संभल नहीं रही है और इसी स्थिति को देखते हुए मणिपुर की सरकार ने जो अफ्सपा एक्ट है इसको आगे छः महीने के लिए एक्सटेंड कर दिया कि भाई चलो अब आगे छः महीने के लिए पूरे मणिपुर में अफ्सपा एक्ट लागू हो रहा है। कुछ एरियाज़ को छोड़कर 19 पुलिस स्टेशन जो यहाँ पर सेवन डिस्ट्रिक्ट के अंदर में है उन एरियाज़ को छोड़कर, इम्फाल वैली के कुछ ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स हैं, कुछ ऐसे पर्टिकुलर एरियाज़ उनको छोड़ने के बाद में काफ़ी सारे एरियाज़ के अंदर में ऑलरेडी ये अफ्सपा एक्ट को लगा दिया गया है आने वाले छः महीने के लिए। इस वजह से यहाँ पर सबसे ज़्यादा न्यूज़ में यही बना हुआ है कि सर ये अफ्सपा एक्ट होता क्या है। पहले तो दोस्तों यहाँ पर इसकी फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए। ए से हो गया आर्म्ड, एफ से हो गया फोर्सेस, एस से हो गया स्पेशल, पी से हो गया पावर्स और ए से हो गया एक्ट, यानी armed forces special powers act. जिस भी स्टेट में अगर ये अफ्सपा एक्ट लागू हो जाता है, वैसे ज़्यादातर नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में ही आपको देखने को मिलेगा। पिछले कुछ समय पर कई सारे स्टेट से इस वाले एक्ट को हटाया भी गया है। रीज़न ये था कि वहाँ पे शांति बन गई थी। अब मणिपुर में यहाँ पर शांति बिगड़ चुकी है, इस वजह से इस एक्ट को वापस से लगा दिया गया और आज ये छः महीने के लिए इसको एक्सटेंड कर दिया गया है।
अब इस अफ्सपा एक्ट से नाम से पता चल रहा है कि जो हमारी आर्म्ड फोर्सेस होती हैं, जो हमारी आर्मी है, उनको स्पेशल पावर दे दी जाती है। और इस स्पेशल पावर के तहत यहाँ पर इनके पास में गोली मारने तक की पावर है। किसी के ऊपर शक है और वो नियमों को तोड़ रहा है, इनके हिसाब से नहीं चल रहा है, ये वार्निंग दे सकते हैं, उसके बावजूद भी नहीं मान रहा है तो ये सीधा गोली मार सकते हैं। और गोली मारने के बाद में इनको कहीं पे जवाब नहीं देना है। इतना ही नहीं, इनके पास में और भी पावर्स आ जाती हैं। उस व्यक्ति का जो यहाँ पर घर है उसके अंदर में पूरा का पूरा इन्वेस्टिगेशन करना, सर्च करना कि यहाँ पर कुछ गलत तो नहीं है, जिसके ऊपर शक हो बेसिकली उसकी बात कर रहे हैं। तो ये सारी एक्स्ट्रा पावर्स यहाँ पर इनके पास में आ जाती हैं, आर्मी के पास में, आर्म्ड फोर्सेस के पास में। इस वजह से इसको हम लोग armed forces special powers act बोलते हैं। अभी पूरे एक्ट का इतिहास क्या है, बैकग्राउंड क्या है, वो सब कुछ मैं आपको डिटेल से बताऊंगा, थोड़ा सा वेट करो, ठीक है। ये मुद्दा आपको समझ में आया। मैं दोस्तों आपको बता दूं कि पिछले कुछ समय पर मैंने जैसे बोला नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में कई सारे एरिया से ये अफ्सपा एक्ट हटाया गया है, बट यहाँ पर मणिपुर के अंदर में इसको आगे छः महीने के लिए एक्सटेंड कर दिया गया। रीज़न क्या है? रीज़न यहाँ पे जो वायलेंस हो रहा है, जो राइट्स हो रहे हैं, वो अभी भी संभल नहीं रहे हैं। अब इसी वजह से एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको इस अफ्सपा एक्ट के बारे में पता होना चाहिए। मैं आपको बता दूं UPSC ने 2015 में मेंस के अंदर एक सवाल भी पूछा था, तो अच्छे से सुनना, फिर उसके बाद वो जो सवाल है वो मैं आपको दिखाऊंगा, उसको आप लिख भी सकते हो एक बार। तो यहाँ पर ये जो पूरा अफ्सपा एक्ट है ना, ये एक तरीके का जो अंग्रेज़ अपने समय पर लेकर आए थे उसी तरीके का, उसी से मिलता जुलता एक कानून है, ठीक है। जब अंग्रेज़ों का शासन चल रहा था तो उस समय पर आप कह सकते हो प्रोटेस्ट को रोकने के लिए जो भी यहाँ पर क्विट इंडिया मूवमेंट चला, क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान बहुत सारे प्रदर्शन किए गए, ठीक है। तो जो भी प्रदर्शन हो रहे थे उनको रोकने के लिए, उनको ख़त्म करने के लिए यहाँ पर इस प्रकार का कानून यहाँ पर ब्रिटिशर्स के समय पर भी आया था। जो ये अफ्सपा है इसको यहाँ पर इशू किया गया था चार ऑर्डिनेंसेस के माध्यम से 1947 में। फिर बाद में इसी ऑर्डिनेंस को रिप्लेस कर दिया गया एक एक्ट के माध्यम से 1948 के अंदर में, ठीक है। अब दोस्तों प्रेजेंट समय पर यानी आज का सिनेरियो अगर हम लोग देखें, जो हमारे नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया है, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट में जो भी हमारे राज्य हैं जैसे मणिपुर, मेघालय, असम, अरुणाचल प्रदेश है ना, ये सारे के सारे हमारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं। तो यहाँ पर बेसिकली ये जो ये जो पर्टिकुलर लॉ है इन पर्टिकुलर एरिया के लिए कह सकते हो इंट्रोड्यूस किया गया। तो पार्लियामेंट में सबसे पहली बार ये जो अफ्सपा एक्ट है ये 1958 में लेकर आया जाता है, उस समय के जो होम मिनिस्टर थे जीबी पंत, इनके थ्रू। अब होता क्या है कि ये जो पूरा एक्ट है इसको स्टार्टिंग में हम लोग अफ्सपा एक्ट के नाम से जान रहे थे। और यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊं कि अफ्सपा एक्ट में एक चीज़ स्पेशल भी थी, यानी 1958 में जब ये कानून लेकर आने की बात की गई थी ना, तो इस समय उस समय पर हम इसको armed forces Assam and Manipur special powers act के नाम से जान रहे थे, क्योंकि ये केवल असम और मणिपुर में लागू किया गया था। केवल असम और मणिपुर के अंदर में ये लागू किया जा रहा था, कहाँ, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे राइट्स हो रहे थे, तो वहाँ पर शांति बनाने के लिए। अब होता क्या है कि धीरे धीरे यहाँ पर इस एक्ट को और भी स्टेट्स में लागू करने लगे। फॉर एग्जांपल असम, मणिपुर के आसपास के जो स्टेट्स हैं, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, इनमें भी लागू करने लगे। तो जैसे यहाँ पर इन सभी स्टेट्स के अंदर भी ये लागू होने लगा, देन उसके बाद में क्या होता है, ये जो एक्ट है इसमें से जो असम और मणिपुर है ये हटा दिया गया, इसको सीधा armed forces special powers act यानी सीधा अफ्सपा के नाम से हम लोग यहाँ पर जाना जानने लगे।
ठीक है, तो धीरे धीरे यहाँ पर काफ़ी सारे जो स्टेट्स हैं उनमें भी इनको इंप्लीमेंट कर दिया गया। नाउ ये तो यहाँ पर इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड हुआ। अब एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो अफ्सपा बेसिकली क्या है, कुछ ये फैक्चुअल डेटा आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। इस कानून के तहत जो हमारी आर्म्ड फोर्सेस है, जो हमारी आर्मी है, उनके पास में बहुत सारी पावर्स आ जाती हैं, बहुत सारी ताकत आ जाती हैं। ठीक है, और यहाँ पे ये जो है, कह सकते हो हमारी आर्म्ड फोर्सेस होती है ना, इनको डिस्ट्रीब्यूट जो डिस्टर्ब्ड एरिया होता है, डिस्टर्ब्ड एरिया जहाँ पर बहुत सारे दंगे चल रहे हैं, वायलेंस चल रहा है, क्योंकि आप अगर आप इतिहास देखोगे तो नॉर्थ ईस्ट इंडिया में कई सारे राज्य ऐसे हैं जहाँ पे लंबे समय से मांग चली है कि हम इस राज्य को अलग करना चाहते हैं, इसको एक अलग से देश बनाना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल नागालैंड के अंदर भी यही इशू था। ठीक है, तो नागालैंड के अंदर भी शांति बनाने के लिए ये जो कानून है, ये पता है वर्किंग में कब आया, यानी सबसे पहली बार इसको लागू कब किया गया? सबसे पहली बार इसको लागू किया गया 1958 में, ताकि नागालैंड के अंदर में जो भी इश्यूज चल रहे थे उनको हम डील कर सकें। जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे, अलग करने की मांग कर रहे थे, कई सारे ग्रुप ऐसे खड़े हो चुके थे वहाँ पर, उनको टैकल करने के लिए सबसे पहली बार ये जो लॉ है इसको लेकर आया गया, ताकि उन दंगों को रोका जा सके। क्योंकि आर्मी को स्पेशल पावर्स मिल चुकी हैं इस अफ्सपा एक्ट के तहत, तो वो अब सीधा किसी को शूट भी कर सकते हैं। तो यही एक तरीका था यहाँ पर दंगों को शांत करने का। ठीक है, तो बेसिकली आपको ये समझ में आया। इससे क्या होगा कि आर्मी को स्पेशल पावर मिल जाएगी, लेकिन वो जो स्पेशल पावर है वो केवल डिस्टर्ब्ड एरियाज के लिए दी जाती है, और वह डिस्टर्ब्ड एरिया कैसे होगा वो मैं आगे समझाऊंगा इसके बारे में। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पे बोला यह जाता है कि जो इनको स्पेशल पावर मिलती है ना, उस स्पेशल पावर के तहत यहाँ पर ये किसी पर्सन को जिसके ऊपर शक बहुत ज़्यादा है, वो नहीं मान रहा है, लॉस के हिसाब से जा रहा है, उसको हम लोग एक बार वार्निंग दे चुके हैं लेकिन फिर भी यहाँ पर कानून के खिलाफ जा रहा है, है ना, तो उसको अरेस्ट किया जा सकता है, उसकी जो जगह है वहाँ पर इन्वेस्टिगेशन किया जा सकता है, तहकीकात की जा सकती है बिना किसी वारंट के। इनको वारंट की आवश्यकता भी नहीं है। ठीक है, ये बात आप देख पाओगे, यानी एक बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हो जाते हैं ये आर्मी पर्सन इस अफ्सपा एक्ट के तहत। तो 1958 में इसकी शुरुआत हो जाती है नागालैंड से। अब होता यहाँ पर यह है कि इस एक्ट के अंदर में बाद में कुछ संशोधन किया गया, कुछ बदलाव किया गया, स्पेशली 1972 के अंदर में। और 1972 में बदलाव ये कर दिया गया कि किसी भी एरिया को डिस्टर्ब्ड एरिया डिक्लेयर करने के लिए, ध्यान से सुनना, क्योंकि मैंने जैसे बोला कोई भी एरिया अगर डिस्टर्ब्ड एरिया है जहाँ पर अशांति फैली हुई है, वहाँ पे शांति बनाने के लिए अफ्सपा एक्ट को लागू करते हैं। लेकिन वो डिस्टर्ब्ड एरिया डिक्लेयर करेगा कौन? तो वो डिस्टर्ब्ड एरिया डिक्लेयर करने की जो पावर है वो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट को दे दी गई। मान लो किसी राज्य में बहुत दंगा चल रहा है, तो हमारी केंद्र सरकार उस राज्य से बातचीत करने के बाद में वहाँ पे जिस भी एरिया में दंगा चल रहा है उसको डिस्टर्ब्ड एरिया घोषित कर देगी कि भाई यहाँ पर ये प्रॉब्लम चल रही है, और डिस्टर्ब्ड एरिया घोषित करने के बाद में अफ्सपा एक्ट लागू हो जाएगा और लागू होते ही हमारी आर्म फोर्सेस के पास में स्पेशल पावर्स आ जाएंगी। ये पूरा कॉन्सेप्ट होता है, समझ गए। ऐसे यहाँ पर आप देख पाओगे कई सारे स्टेट्स में लंबे समय से इस एक्ट को लागू किया गया था, लेकिन कई सारे स्टेट्स ने इस एक्ट को हटाया। फॉर एग्जाम्पल त्रिपुरा के अंदर में ये जो एक्ट है अफ्सपा एक्ट, ये 2015 में रद्द कर दिया गया, खत्म कर दिया गया। मेघालय में यहाँ पर मेघालय 27 साल तक अफ्सपा एक्ट के अंडर में रहा था, ठीक है, 27 ईयर्स तक, लेकिन बाद में फर्स्ट अप्रैल 2018 में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने मेघालय से ये जो अफ्सपा एक्ट है इसको खत्म कर दिया, हटा दिया।
और आज क्या ये किसी स्टेट में है? बिल्कुल है। आज के समय पर जो ये एक्ट है ये असम के कुछ हिस्सों में लागू है, नागालैंड के, मणिपुर के और अरुणाचल प्रदेश के भी कुछ हिस्सों में ये लागू देखने को मिलेगा। जब मैं बात करूं इन स्टेट्स की तो ये सारे स्टेट्स आपको देखने को मिलेंगे, north eastern states, Arunachal Pradesh, Assam, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura, Meghalaya. वैसे तो सभी में लागू था, आज कई सारे एरिया से हट चुका है और कई सारे स्टेट के अंदर में कुछ पार्ट्स के अंदर में अभी भी लागू है। समझ गए कि अफ्सपा एक्ट क्या है? कोई पूछेगा आप आराम से उसको भी समझा सकते हो, इतने ज़्यादा सिंपल शब्दों में ना समझा दिया है। एग्जामिनेशन में आप आराम से लिख सकते हो, उसके बारे में लिख सकते हो ना। अब आगे आते हैं। अब बात यहाँ पर है कि जो ये अफ्सपा एक्ट है ना, इसको लेकर लंबे समय से कंट्रोवर्सी हो रही है, प्रोटेस्ट भी हुए हैं, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में प्रोटेस्ट हुए हैं, क्योंकि कई बार प्रॉब्लम्स क्या हुई है मैं आपको बताता हूँ। ये एक्स्ट्रा पावर्स आर्म फोर्सेस को देने की वजह से ह्यूमन राइट वॉयलेशन हो गया है, मानव के जो अधिकार हैं उनका उल्लंघन हुआ है। सोल्जर्स को जो ये स्पेशल पावर दी गई है कि वही सर्च कर सकते हैं किसी भी किसी के भी घर को, अरेस्ट कर सकते हैं किसी पर्सन को बिना किसी वारंट के, शूट कर सकते हैं, इवन इतनी सारी पावर्स हैं। तो ये जो एक्सरसाइज है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो पावर्स आर्म फोर्सेस को दी गई हैं, इससे कई बार फेक एनकाउंटर्स भी हुए हैं। 2021 में नवंबर का महीना याद होगा भाई, नवंबर या दिसंबर, चर्चा ही चर्चा उस समय हो रही थी, कुछ फेक एनकाउंटर्स हो गए थे। मतलब कभी हो सकता है यहाँ पर गलत फहमी हो, उसकी वजह से भी यहाँ पर एनकाउंटर हो जाते हैं। तो अगर यहाँ पर फेक एनकाउंटर या गलत फहमी की वजह से एनकाउंटर हुआ है तो कहीं ना कहीं वहाँ पर ह्यूमन राइट वॉयलेशन हो रहा है, ऐसा आप कह सकते हो। इसी वजह से लंबे समय से काफ़ी सारे बार जो क्वेश्चन है वो पूछे गए हैं अफ्सपा एक्ट को लेकर। काफ़ी सारे एडिटोरियल मैंने डिस्कस किया जहाँ पर राइटर सजेशन देते हैं कि भाई ये जो एक्ट है इसको हटा देना चाहिए। लोगों की मांग है कि एक्ट हटा देना चाहिए क्योंकि इससे एक्स्ट्राऑर्डिनरी पावर्स आ जाती हैं हमारी आर्म फोर्सेस के पास में। देख पाओगे एक समय पर पंजाब में भी ये लागू किया गया था, लेकिन पंजाब में 1997 में ये एक्ट खत्म कर दिया गया था, रिपील कर दिया गया था। असम में भी लाया गया था, मणिपुर में लाया गया, मणिपुर में अभी भी यहाँ पर आप कह सकते हो उसको एक्सटेंड कर दिया गया है आने वाले छः महीने के लिए। कुछ मतलब जो इम्फाल वाला जो रीजन है ना, उसके अलावा यहाँ पे जो पूरा स्टेट है उस सब में ये जो एक्ट है वो लगा हुआ है, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग बताया। फिर त्रिपुरा, त्रिपुरा मैंने 2015 में रिपील कर दिया गया था। ये सब ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। ये बेसिकली मिंट की एक रिसर्च रिपोर्ट है, उसके अकॉर्डिंग दिया गया है, ठीक है। अब दोस्तों मैं आपको बताऊं, ये तो आपने समझ लिया कि कंट्रोवर्सी क्यों हो रही है इस एक्ट के तहत, क्योंकि ह्यूमन राइट का वॉयलेशन भी कभी हो जाता है। और इसी वजह से क्योंकि इतनी ज़्यादा मांग उठती है कि भाई इसको हटा देना चाहिए, तो इसी के लिए जीवन रेड्डी कमेटी बनाई गई थी और उस कमेटी ने अपना क्या रिकमेंडेशन दिया ये जानना भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। दोस्तों समय था नवंबर 2004 और इस समय पर हमारी केंद्र सरकार ने पाँच मेंबर की एक कमेटी को बनाया और वो जो पाँच मेंबर की कमेटी है उसको कौन हेड कर रहे थे? उनको हेड कर रहे थे बीपी जीवन रेड्डी जी। और इनको यहाँ पर यह दिया गया कि भाई आप नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में जो ये अफ्सपा एक्ट लगाया है इसको रिव्यू करो, सही है या नहीं है आप अपने हिसाब से बता सकते हो। अब क्या हुआ, इस कमेटी ने सब कुछ देखने के बाद में, रिव्यू करने के बाद में अपने रिकमेंडेशन दिए। इनका पहला रिकमेंडेशन क्या हुआ? पहला रिकमेंडेशन ये था कि जो अफ्सपा एक्ट है इसको हटा देना चाहिए, ख़त्म कर देना चाहिए। इस कमेटी ने यह बोला। दूसरी बात इन्होंने ये बोली कि ख़त्म करके अगर ऐसा ही प्रोविजन कोई लाना है शांति बनाने के लिए तो आप क्या कर सकते हो, जो हमारे पास में ऑलरेडी यूएपीए एक्ट है, that is unlawful activities prevention act 1967, ठीक है, यहाँ पर बेसिकली जो भी पर्सन होता है जिसके ऊपर शक होता है कि भाई वो कहीं ना कहीं इंडिया के लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, है ना, तो शक के आधार पर उसको अरेस्ट कर लिया जाता है। तो अनलॉफुल एक्टिविटीज़ जो होती हैं बेसिकली उसको रोकने के लिए एक्ट लेकर आया गया था। तो ये इस कमेटी ने ये बोला कि आप अफ्सपा एक्ट मत लाओ, अफ्सपा एक्ट को ख़त्म कर दो, इसके बजाय जो अफ्सपा के प्रोविजंस हैं आप उनको भी यूएपीए में मर्ज कर दो, इसका यूज़ करो। ये इस कमेटी ने बोला। इस कमेटी ने दूसरी बात और बोली थी, इन्होंने ये भी बोला कि जो अनलॉफुल एक्टिविटीज़ एक्ट है यूएपीए वाला, इसको आप चेंज कर सकते हो, मॉडिफाई कर सकते हो। यहाँ पे आप आर्मी फोर्सेस को कुछ स्पेशल पावर्स दे सकते हो, पैरामिलिट्री फोर्सेस को कुछ स्पेशल पावर्स दे सकते हो, लेकिन आपको अफ्सपा एक्ट की तरह बिल्कुल ऐसा एक्स्ट्रॉर्डिनरी पावर्स नहीं देनी चाहिए। ठीक है, ये बेसिकली यहाँ पर इस कमेटी के रिकमेंडेशन थे। तो इनका कहना यह था कि एक्ट खत्म कर दो, यूएपीए को ले आओ। अब क्या हुआ, ये जो कंट्रोवर्सी अभी भी थम नहीं रही थी और ये जो इस कमेटी ने बात बोली है इससे कोई सेटिस्फैक्शन मिला नहीं। फिर उसके बाद में क्या होता है, एआरसी का भी रिकमेंडेशन आता है। एआरसी आप समझते हो, एआरसी की रिपोर्ट्स आप पढ़ते होंगे, एआरसी का मतलब है एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स कमीशन। तो यहाँ पर जो फिफ्थ रिपोर्ट होती है एआरसी की, वो क्या बोलती है, हमारा सेकंड एआरसी की फिफ्थ रिपोर्ट ये बोलती है कि जो यहाँ पर अफ्सपा है इसको ख़त्म कर देना चाहिए। यानी ये जो कमेटी है इन्होंने भी अफ्सपा को ख़त्म करने की बात की और इस रिपोर्ट ने भी अफ्सपा को ख़त्म करने की बात की। लेकिन क्या सरकार ने किसी की बात मानी? नहीं मानी। ये जो रिकमेंडेशन है इनको कभी भी लागू नहीं किया गया। अफ्सपा आज तक चल रहा है, जैसा चल रहा था वैसे आज के समय पर भी चलता हुआ नजर आ रहा है। समझ गए? मैं आपको बता दूं, जैसे मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि 11 सितंबर 1958 में हमारे पार्लियामेंट के अंदर में इस अफ्सपा एक्ट को मंजूरी मिल गई थी। उसके बाद यहाँ पर ये तैयार हो चुका था, बन गया था। फिर उसके बाद में धीरे धीरे कई हिस्सों में इसको लागू किया गया, फिर कई हिस्सों से हटाया गया। ठीक है, अभी फ़िलहाल यहाँ पे ये वापस से न्यूज़ में आ चुका है। अब आपका एक क्वेश्चन और होगा, इतना सब कुछ हो चुका है तो क्या सुप्रीम कोर्ट का कोई रोल नहीं है? सुप्रीम कोर्ट बीच में नहीं आया? सुप्रीम कोर्ट भी आया था दोस्तों। अब सुप्रीम कोर्ट ने इस कानून को लेकर अपने क्या पॉइंट ऑफ व्यूज रखे हैं, जरा उसको भी सुन लेते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट भाई, बताना है हमें। तो सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर क्या कहा, ये जो अफ्सपा एक्ट है इसको सपोर्ट किया। उन्होंने कहा कि ठीक है अफ्सपा एक्ट होने चाहिए संवैधानिक तौर पर। तो सुप्रीम कोर्ट का सपोर्ट था अफ्सपा एक्ट को, और ये सपोर्ट कब दिया, 1998 के जजमेंट में। ये 1998 में एक केस पहुंच गया था, Naga People's Movement of Human Rights versus Union of India. इस मूवमेंट, इस पर्टिकुलर केस के तहत यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने अफ्सपा एक्ट को सही ठहराया, सपोर्ट किया। और अपने जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने कुछ बातें और ऐड कर दी। क्या ऐड कर दी कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट जो कर रही है ठीक है, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट को स्टेट गवर्नमेंट जिस राज्य में आप ये अफ्सपा एक्ट लागू करोगे वहां से उस राज्य की सरकार से बातचीत होगी आपकी, उन दोनों की सहमति के बाद में इसको लागू किया जाएगा। पहली बात तो ये होगा। दूसरा, यहाँ पर छः महीने के लिए आप जो भी यहाँ पर इसको लागू कर सकते हो, वापस से आप उसको देख सकते हो भाई सिचुएशन सही है, ठीक है, फिर उसका आप एक्सपायर भी कर सकते हो, ये बात बोली गई है। बट यहाँ पर सिचुएशन जब संभली नहीं है तो उसको बार बार एक्सटेंड भी किया जाता है, आप ऐसा भी देख सकते हो। अब एक बात यहाँ पर और है, यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने एक बात और ये बोली कि जो अफ्सपा एक्ट है ठीक है, आप इसको लागू करो, आप पावर्स भी दे रहे हो, लेकिन हमारे आर्म फोर्सेस को जो पावर्स दी जा रही हैं उसके तहत हमारे आर्म फोर्सेस को ऐसा नहीं है कि वो अपनी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर्स का गलत यूज़ करें, उनको अपनी पावर्स का मिनिमम यूज़ करना है, कम से कम यूज़ करना है, जब बहुत ही ज़्यादा जब तक आवश्यक ना हो जाए तब तक यूज़ नहीं करना है। ये सुप्रीम कोर्ट के भी कुछ रिकमेंडेशंस थे। तो दोस्तों यहाँ पर ये पूरा का पूरा अफ्सपा एक्ट को लेकर मैटर है। ये क्या है एक्ट, ये मैंने आपको समझाया, प्लस मणिपुर की सिचुएशन ये आपको समझ में आ गई, क्योंकि दोस्तों ये क्या है, ये हमारा इशू है, ये न्यूज़ है। अब एग्जामिनेशन में ये न्यूज़ आपसे नहीं पूछी जाएगी, एग्जामिनेशन में अगर कुछ पूछा गया तो उसका बैकग्राउंड डेटा ये पूछा जाएगा। ये सब कुछ आपको इस पीडीएफ में मिल जाएगा। ये देखो मेन्स में 2015 में सवाल पूछा गया था। सवाल यह है कि जो ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं वो लगातार इस अफ्सपा एक्ट की बात करते हैं और बोलते हैं एक ड्रैकोनियन लॉ है, यानी ज़बरदस्ती का कानून है, सबके ऊपर लागू किया जा रहा है, लोगों के राइट्स छीने जा रहे हैं, ह्यूमन राइट वायलेशन हो रहा है। ऐसे यहाँ पर ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट जो है ये बात बोलते हैं। अब बोला यह जा रहा है कि आप क्या सोचते हो उससे, जो अफ्सपा एक्ट है ये काफ़ी सारे एक्टिविस्ट के थ्रू अपोज किया जाता है, किस किन सेक्शंस के बेसिस पर ये आपने बताना है, फिर एवेलुएट करना है कि सुप्रीम कोर्ट का क्या पॉइंट ऑफ व्यू रहा है इस एक्ट को लेकर। तो ये सारी चीज़ आपने बतानी थी। तो जितना मैंने आपको पढ़ाया उसके बेसिस पे आप आराम से डेढ़ सौ या ढाई सौ शब्दों में आंसर लिख सकते हो, क्योंकि आपने मेंस में केवल सटीक वर्ड्स लिखने हैं। सटीक वर्ड्स कहने का मतलब है मिनिमम रिक्वायरमेंट आपके ढाई सौ शब्दों की है, आप मतलब डेढ़ सौ का भी एक आंसर आता है, ढाई सौ शब्दों का भी आंसर आता है, तो आपने टू फिफ्टी वर्ड्स में अगर मैक्सिमम मानो तो लिखना है। जितना आपको यहाँ पर दे दिया गया है आप इतने ही वर्ड्स यूज़ करके आराम से टू फिफ्टी वर्ड्स में पहुँचा सकते हो। तो मतलब एक रेडीमेड कॉन्टेंट है ना, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, सीधा बस खाली आपने मन लगा के पढ़ने की ज़रूरत है। ऐसा हर एक आर्टिकल में आपको प्रोवाइड करवाता हूँ सारा का सारा डेटा। इसी वजह से वीडियो थोड़ा सा लेट हो जा रहा है, लेकिन आपको बहुत हेल्प मिलेगी, ये मेरी गारंटी है। आगे आते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे जो पीडीएफ है ना, ये थोड़ी सी लेंदी हो जाती है, तो इसके जो क्लास के नोट्स वगैरह हैं वो सब आपको डेली करंट नोट्स पीडीएफ वगैरह में प्रोवाइड करवाया जाता है। और उस पीडीएफ को पाने के लिए आपके पास में बढ़िया चांस है कि आप एक पेड ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। और पेड ग्रुप को ज्वाइन करने का जो अमाउंट है वो बहुत मिनिमम है, जस्ट फोर नाइन नाइन। अब प्रॉब्लम की बात यह है कि हम जो UPSC एस्पिरेंट होता है ना, उनको प्रॉब्लम एग्जैक्टली ये होती है कि टाइम सही से मैनेज नहीं हो पाता। अब यहाँ पर इस वीडियो में टाइम दे रहे हैं तो वीडियो के बाद यहाँ पर अगर नोट्स बनाने लग गए तो तीन तीन घंटे लग जाते हैं। बस करना क्या, वीडियो आया आपने एक घंटा एक घंटा बीस मिनट में वीडियो सुना, इसको साइड में रख दो। आगे नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं, आप बाकी स्टडी की तैयारी शुरू करो, क्योंकि यहाँ पे आपको इस तरीके से पीडीएफ दिया जाता है जिसको आप प्रिंट आउट भी कर सकते हो या सीधा डेटा उस ग्रुप से भी पढ़ सकते हो। वो जो पीडीएफ आपको दी जाती है दोनों भाषाओं में होती हैं, Hindi plus English, print out निकलवाना हो तो वो भी निकलवा सकते हो। इस प्रकार से बिल्कुल सिंपल पीडीएफ तैयार करके दिया जाता है। वो करने बैठोगे तो भी समय लगेगा, तो आपको इस तरीके से एक हेल्प मिल जाती है। और इसके लिए अमाउंट इस वजह से ज़्यादा नहीं लिया जा रहा है, just four nine nine for the life time. आपने केवल एक बार इन्वेस्टमेंट करना है, सारे बेनिफिट्स आपको मिलते रहेंगे। आप एक महीने में वो अमाउंट रिकवर कर पाओगे, आप भी देख सकते हो। बाकी दोस्तों यहाँ पर ये जो ग्रुप है इसको ज्वाइन करने के लिए आपने व्हाट्सएप पर जाना है, इस नंबर पर मैसेज करना है eight five three four eight seven double three six eight. इस नंबर पर मैसेज कर देना कि मुझे ग्रुप ज्वाइन करना है, आपको वहाँ से रिप्लाई आएगा, आपको पेमेंट का प्रोसेस बताया जाएगा और पेमेंट के प्रोसेस ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको डेमो वीडियो का लिंक मिल जाएगा। आप पूरे डेमो वीडियो को अच्छे से देख सकते हो कि ये ग्रुप आपको कैसे हेल्प कर सकता है। उसके बाद जाकर अपना डिसीजन लेना, अपने आप को सेटिस्फाई करने के बाद में कि हाँ यार मुझे ज्वाइन करना है।
ठीक है, चलो आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल एग्जामिनेशन के लिए again very important, specially for GS paper number one, drama and theatre. Page number ten के अंदर ये आर्टिकल है और इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको बता दिया जीएस पेपर नंबर वन में आर्ट एंड कल्चर का पूरा सब्जेक्ट है, उसके अंदर ये टॉपिक आता है। आप कोई भी किताब उठा लो, वहाँ पे आपको पढ़ना पड़ता है। आपको वहाँ पे ऑस्कर अवार्ड के बारे में, दादा फाल्के साहब अवार्ड के बारे में, दादा फाल्के साहब के बारे में कल मैंने आपको पढ़ा दिया। ऑस्कर अवार्ड आज न्यूज़ में है, तो आज ये भी कवर करेंगे। तो दोस्तों एक फिल्म है दो हज़ार अठारह, दो हज़ार अठारह जो फिल्म है ये मलयालम फिल्म है। मलयालम फिल्म मतलब कि केरला की एक फिल्म है। ये किस थीम के ऊपर बनी हुई है? तो दो हज़ार अठारह में जो बाढ़ आई थी केरला के अंदर में, उस बाढ़ के बेसिस पे इस फिल्म को बनाया गया। अब ये फिल्म काफ़ी ज़्यादा पसंद करी गई है, तो उसकी वजह से कह सकते हो इस फिल्म की ऑस्कर में एंट्री हो चुकी है। मैं आपको बता दूं मलयालम भाषा में ये चौथी फिल्म है जो कि आपकी बार ऑस्कर में एंट्री की है। इससे पहले ऑलरेडी तीन फिल्में और भी जो मलयालम भाषा में थी वो एंट्री ले चुकी हैं ऑस्कर में। जैसे फॉर एग्जांपल 1997 में एक पिक्चर थी गुरु, फिर 2011 में यहाँ पर एक पिक्चर थी मकन अबू, फिर 2019 की एक पिक्चर थी जलीकट्टू। इन तीनों ने यहाँ पर ऑस्कर में एंट्री ली। बस खाली ऑस्कर में इनकी एंट्री हो पाई, नॉमिनेशन नहीं हो पाया, ये नॉमिनेट नहीं हो पाए आगे के लिए। लेकिन अब की बार ये जो 2018 वाला जी जो फिल्म आपको दिख रही है 2018 फिल्म, इस फिल्म का नाम 2018 है। तो इसको यहाँ पे कहीं ना कहीं अभी इंडिया में, सॉरी इंडिया की जो ये फिल्म है इसको आ, कह सकते हो best foreign language film category के अंदर में रख लिया गया, इसको एंट्री मिल चुकी है। अब एंट्री मिल चुकी है, आगे नॉमिनेशन होगा नहीं होगा वो आगे पता चलेगा, लेकिन पॉसिबिलिटी है इसको नॉमिनेशन मिल जाए, क्योंकि यहाँ पर इस फिल्म का जो मैसेज है वो बहुत शानदार है। जैसे यहाँ पर ये जो फिल्म बनाने वाले फिल्म मेकर हैं उनका कहना यह है कि ये जो फिल्म है ये क्लाइमेट चेंज के थीम के ऊपर है। किस तरीके से जो क्लाइमेट चेंज है, तो जो टेम्परेचर बढ़ रहा है उसका किस तरीके से असर पड़ रहा है दुनिया भर के ऊपर में। और दूसरा यहाँ पर ये जो फिल्म है ये मैसेज ऑफ यूनिटी का वो भी प्रमोट करती है, यानी एकता को प्रमोट करती है, क्योंकि जिस तरीके से केरला में बाढ़ आई थी, सभी जितने भी लोग थे, चाहे वो कोई से भी धर्म के हों, कास्ट के हों, क्रीड के हों, सभी लोग साथ में आकर यहाँ पर उस प्रॉब्लम से लड़े, ऐसा यहाँ पर इनका कहना है, फिल्म मेकर का कहना है। समझ गए? ठीक है, तो एग्जैक्टली ये पूरा का पूरा मुद्दा है जिसकी वजह से न्यूज़ में है। अब एग्जाम पर्सपेक्टिव से क्या डिस्कस करना है, अब ये तो आपको मैटर पता चल गया, ये तो आप हेडिंग पढ़ के भी पढ़ सकते हो। इसके अलावा इस आर्टिकल को साइड में हटाओ, अब ये काम का नहीं है हमारे लिए, आपने पढ़ लिया, इतना बात खत्म हो गई। अब न्यूज़ काम की नहीं है। एग्जाम में जो आपसे पूछा जाएगा वो पूछा जाएगा ऑस्कर अवार्ड्स क्या होते हैं, ऑस्कर अवार्ड कैसे दिया जाता है ऑस्कर अवार्ड, ये जानना ज़रूरी है। जब बात करते हैं ऑस्कर अवार्ड की तो दोस्तों इसको हम लोग अकेडमी अवार्ड्स के नाम से भी जानते हैं। ये हर साल दिए जाते हैं, स्पेशली यहाँ पर जो फिल्म इंडस्ट्री होती है उनके एक्सेलेंस के बेसिस पर इस अवार्ड को दिया जाता है। इन अवार्ड को प्रेजेंट कौन करता है, तो प्रेजेंट करने वाली एक बॉडी है जिसका नाम है ए एम पी एस, यानी academy of motion picture art. ये एक प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, एक ऐसा संगठन जिसमें 9000 से ज़्यादा मेंबर्स हैं और ये सभी मेंबर्स आपस में बैठ के डिस्कशन करने के बाद में, काफ़ी सारी रिसर्च करने के बाद में जो मूवीज़ हैं उनको ये अवार्ड देते हैं। जो पहला ऑस्कर सेरेमनी हुआ था दोस्तों वो 1929 के अंदर में हुआ था और ये जो अवार्ड है आज के समय पर ये दुनिया भर में मोस्ट प्रेस्टीजियस अवार्ड माना जाता है फिल्म इंडस्ट्री के लिए। ठीक है, किसी भी फिल्म को ये अवार्ड मिल जाए तो आप कह सकते हो उसके डायरेक्टर के पास में पैसा ही पैसा होने लगता है। रीज़न ये है कि यार उसकी फिल्म को ये अवार्ड मिल चुका है।
अब ये जो सेरेमनी होती है ना, इसका जो पूरा इवेंट चलता है, ये इवेंट होता है फेब्रवरी या मार्च में। तो नेक्स्ट ईयर फेब्रवरी या मार्च में पता चलेगा इस मूवी को अवार्ड मिलता है या नहीं मिलता है। और ये जो अवार्ड की पूरी इवेंट चलता है इसको लाइव दिखाया जाता है टेलीविज़न में, लगभग 225 कंट्रीज़, टेरिटरीज, जितनी भी चीज़ें हैं सब में यहाँ पर दिखाया जाता है। अब कि कैसे यूज़ किया है मुझे नहीं पता। अब बात यहाँ पर यह है कि विनर्स डिसाइड कैसे होते हैं ऑस्कर अवार्ड के अंदर में। तो दोस्तों ये जो अवार्ड दिया जाता है ना, ये अलग अलग कैटेगरीज में दिया जाता है। वो कैटेगरीज कौन कौन सी हैं ये भी ध्यान रखना है। बेस्ट पिक्चर की कैटेगरी हो गई, best director, best actor, best actress, best supporting actor, best supporting actress हो गया। इस प्रकार से और बहुत सारी कैटेगरीज होती हैं जिसमें अवार्ड दिया जाता है। अब क्वेश्चन यह है कि जो नॉमिनीज होते हैं, विनर्स होते हैं, इनको चूज़ करता कौन है? तो जैसे मैंने बोला कि भाई ये जो अवार्ड इसको प्रेजेंट करने वाली एक सबसे बड़ी बॉडी है एम पी ए एस, और इस बॉडी के अंदर में नाइन थाउजेंड से ज़्यादा मेंबर्स हैं। उन मेंबर्स में बहुत सारे लोग फिल्म इंडस्ट्री से आते हैं, एक्टर्स हैं, डायरेक्टर्स हैं, राइटर्स हैं, प्रोड्यूसर्स हैं। तो ये सभी लोग मिलकर यहाँ पर चूज़ करते हैं भाई कौन नॉमिनी होगा, कौन विनर होगा। तो एक ऑस्कर यहाँ पे अगर कोई फिल्म जीत लेती है तो कहीं ना कहीं वो जो फिल्म मेकर होता है उसका करियर कहीं ना कहीं बहुत तेज़ी से दौड़ने लगता है। तो ये बेसिकली हो गया हमारा ऑस्कर अवार्ड के बारे में। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगले आर्टिकल में भी एक अवार्ड का ही डिस्कशन हो रहा है, लेकिन ये आर्टिकल हमारा ड्रामा थिएटर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं होगा। ये आर्टिकल हमारा GS paper number three science and tech के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि यहाँ पर ये जो आपको फीमेल दिख रही है ना भाई, इन्होंने एक बहुत ही गजब का काम किया है। इन्होंने यहाँ पर एक कह सकते हो कि ये जो लेडी है इनको सीड लेडी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, क्योंकि इन्होंने बीजों के ऊपर जो बीज होता है जिससे हम फसल उगाते हैं उसके ऊपर बहुत सारी रिसर्चेस की हैं। इनका नाम है स्वाति नायक। तो ये आई आर आर आई की एक साइंटिस्ट हैं। तो इनको अभी रिसेंटली एक अवार्ड मिला है, जिस अवार्ड के बारे में आपने सुना होगा, काफ़ी ज़्यादा चर्चा में यहाँ पर देखने को मिलता है वो award, Norman Borlaug award. Norman Borlaug award को लेकर बहुत सारे एग्जामिनेशंस में कई बार क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं, ठीक है। तो ये जो फीमेल है इनको ये अवार्ड मिला है, और अवार्ड ये जो मिला है ये क्यों मिला है इनको, इनका कंट्रीब्यूशन क्या था वो भी आपको बताऊंगा। तो सारे पॉइंट्स आपको पता चलेंगे, बस खाली एक एक करके सुनते चलो। पहले हम लोग आएंगे बिल्कुल बेसिक डेटा पर, ये कि ये अवार्ड क्या होता है, ठीक है, आज से पहले किन किन को ये अवार्ड मिल चुका है, ठीक है, उसके बाद ये जो अवार्ड है किसके बेसिस पे दिया जाता है, फिर मैं आपको बताऊंगा इनका कंट्रीब्यूशन, इनका योगदान क्या है कि जिसके बेसिस पर इनको अवार्ड दिया गया। तो ये न्यूज़ ये है कि जो हमारे इंडियन एग्रीकल्चर साइंटिस्ट है जिनका नाम है डॉक्टर स्वाति नायक, ठीक है, इनको लोग ना बिहाना दीदी के नाम से या फिर सीड लेडी के नाम से भी जानते हैं। तो एग्जामिनेशन में कुछ पूछा जाए सीड लेडी वगैरह तो समझ जाना कि किसकी बात हो रही है। तो जो लोकल कम्युनिटीज़ है उड़ीसा के अंदर में, क्योंकि ये उड़ीसा से आती हैं तो वहाँ की जो लोकल कम्युनिटीज़ है वो इनको इस नाम से भी जानती हैं। तो रिसेंटली यहाँ पर 2023 का जो नॉर्मल ई बार्लो अवार्ड है वो इनको यहाँ पर दिया गया है, वो अवार्ड यहाँ पर ये जीत चुकी हैं। और मैं आपको बता दूँ, अवार्ड मिलते ही ये भारतीय तीसरी भारतीय बन चुके हैं जिनको ये वाला अवार्ड मिला है। इससे पहले दो और इंडियंस हैं, जैसे सबसे पहले आदिति मुखर्जी 2012 में इनको ये अवार्ड मिला था, फिर महिलिंगम गोविंदराज इनको 2022 में अवार्ड मिला था। और इन लोगों का भी बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन था, ठीक है, एग्रीकल्चर सेक्टर में, क्योंकि दोस्तों ये जो अवार्ड दिया जाता है ये स्पेशली उस पर्सन को दिया जाता है जिस पर्सन का एग्रीकल्चर सेक्टर में, खेती के अंदर में एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन हो।
कंट्रीब्यूशन इन द सेंस उन्होंने एग्रीकल्चर में नया इनोवेशन किया हो, नया टेक्नोलॉजी प्रमोट किया हो, जिससे फार्मर्स को बहुत हेल्प मिल रही हो, फूड सिक्योरिटी प्रमोट हो रही हो, सभी लोगों को प्रॉपर खाना मिल पाएगा उससे, है ना, सस्ते दाम में खाना मिल पाएगा, हर एक की थाली तक खाना पहुंच पाएगा। अगर ऐसा किसी ने कुछ एग्रीकल्चर सेक्टर में किया है तो उस बेसिस पे यहाँ पर इनको ये अवार्ड दिया जाता है। तो कहोगे मतलब ऐसा कुछ इन्होंने भी किया है? हाँ बिल्कुल, इन्होंने भी ऐसा ही किया है जिसकी वजह से अवार्ड मिला है। अभी बताऊंगा कॉन्ट्रीब्यूशन, रुक जाओ, लेकिन थोड़ा सा अवार्ड के बारे में भी जान लेते हैं। बेसिक इन्फॉर्मेशन है, जैसे शांति स्वरूप भटनागर अवार्ड की बात करते हैं हम, साइंस के कैटेगरी में दिया जाता है, उसको लेकर UPSC ने सवाल पूछा हुआ है, तो ऐसे समझ सकता हूँ यहाँ से भी सवाल बन सकता है आपका। तो ये जो अवार्ड है इसकी शुरुआत की गई थी रॉकफेलर फाउंडेशन के थ्रू। ये अवार्ड हर साल अक्टूबर में दिया जाता है, ठीक है। और कौन देता है? जो वर्ल्ड फूड प्राइज और फाउंडेशन है बेसिकली यहाँ पर, ये इसके थ्रू यहाँ पे सारे अवार्ड्स प्रेजेंट किए जाते हैं। तो यहाँ पर कोई भी पर्सन, कोई भी पर्सन जिसकी उम्र यहाँ पर 40 से कम है और उसने एग्रीकल्चर सेक्टर में बहुत कुछ करके दिखाया है, है ना, एक रिवॉल्यूशन लाने की कोशिश की है, तो उनको ये अवार्ड दिया जाता है। अब क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि सर ये इस अवार्ड का नाम नॉर्मन ई बारलोग अवार्ड क्यों रखा गया? रीज़न यहाँ पर यह है क्योंकि ये जो नॉर्मन ई बारलोग हैं ये एक पर्सन का नेम है। एक पर्सन वो पर्सन है जिन्होंने ग्रीन रिवॉल्यूशन के अंदर में एक पूरी क्रांति लेकर आई थी। मतलब ऑब्वियस सी बात है, वो खुद ही क्रांति, हरित क्रांति, एग्रीकल्चर सेक्टर में जो ग्रीन रिवॉल्यूशन है उसके जनक माने जाते हैं, उसके फादर माने जाते हैं नॉर्मन ई बारलोग। और 1970 में नोबेल पीस प्राइज़ भी इनको दिया गया था, तो इन्हीं के नाम के ऊपर ये अवार्ड बनाया जाता है। ये आप देख पाओगे यहाँ पर ये जो है खेती करते हुए मैक्सिको के अंदर दिखाई दे रहे हैं, इनका कुछ फोटो वगैरह यहाँ पर प्रेजेंट किया जाता है इस अवार्ड के अंदर में। तो इस अवार्ड में एक डिप्लोमा होता है, उसमें कुछ डॉक्टर नॉर्मन ई बारलोग का इमेज होता है, वो मैक्सिको के फील्ड में काम कर रहे हैं वैसा वाला इमेज, प्लस दस हज़ार रुपये यूएस डॉलर्स भी प्रोवाइड किए जाते हैं एट द कैश प्राइस. तो ये हो गई बात अवार्ड की। आप बात ये करते हैं कि स्वाति नायक जी को ये अवार्ड मिला है किस बेसिस पे, इनका कॉन्ट्रीब्यूशन क्या था। तो जो डॉक्टर स्वाति नायक हैं इन्होंने एक ड्राफ्ट टॉलरेंट शाहबागी धान राइस की वैरायटी को इंट्रोड्यूस किया। एक ऐसी चावल की यहाँ पर जो धान है, मतलब चावल की जो वैरायटी है, ऐसी वैरायटी यहाँ पर ही लेकर आई जो कि सिचुएशन से टैकल कर सकती है। कैसी सिचुएशन? मान लो यहाँ पर आपको पता है कि भाई चावल उगाने के लिए आपको बहुत पानी चाहिए होता है, खेत के अंदर बहुत सारा पानी चाहिए होता है, उसके बाद आप चावल की खेती कर सकते हो। लेकिन अगर सूखा पड़ गया तो क्या होगा भाई, चावल की खेती नहीं हो पाएगी। लेकिन ये वाली जो वैरायटी है ये एक ऐसी वैरायटी है जो कि सूखा पड़ने पर भी, अगर पानी की कमी है उसके बावजूद भी अच्छे से यह फसल उगाई जा सकती है, ठीक है। तो ये बेसिकली एक, मतलब अगेन ऑब्वियस सी बात है, एक बहुत बड़ी चीज़ है ये जो कि हमारे फार्मर्स को मिल पा रही है, इससे सभी की जो डाइट है वो प्रॉपर हो सकेगी। तो यानी कि ऐसी जो वैरायटीज़ होती हैं जो क्लाइमेट रेजिलिएंट होती हैं, यानी क्लाइमेट का उनके ऊपर कोई असर नहीं पड़ेगा, ऐसी वैरायटीज़ बहुत तेज़ी से आजकल ग्रो कर रही हैं। और मैं आपको बता दूं, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, इन सभी जगह पर बहुत सारी वैरायटीज़ बनाई जा रही हैं ऐसी फसलों की। और यहाँ पर यह भी एक ऐसी वैरायटी है जिसका नाम है शाहबागी धान राइस। आपको ये जो राइस है इसका नाम ज़रूर पता होना चाहिए, एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है।
ठीक है, तो इन्होंने यहाँ पर एक नया इनोवेटिव अप्रोच अपनाया जिससे जो हमारे फार्मर्स हैं उनको एक हेल्प मिल पाई। साथ ही साथ में अगर कैसा भी क्लाइमेट हो, कैसा भी यहाँ पर टेम्परेचर हो या सूखा पड़ा हो, उस दौरान भी हम लोग यहाँ पर इस राइस को ग्रो कर सकते हैं। ठीक है, ये इनका कॉन्ट्रीब्यूशन हुआ जिस बेसिस पे अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल अगेन एग्जामिनेशन के लिए रेलिवेंट है, जीएस पेपर नंबर 3 डिफेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। पेज नंबर 12 पर यह आर्टिकल प्रेजेंट है। तो बात की जा रही है जो इंडियन नेवी है वो स्वावलंबन 2.0 को जल्द ही अनवील करने वाली है। जल्दी हमारे सामने स्वावलंबन 2.0 की जो इन्फॉर्मेशन है वो आएगी, अगले सप्ताह आ सकती है, पॉसिबिलिटी ऐसी है, ऐसा हमारे इंडियन नेवी के वाइस चीफ का कहना है। अब दोस्तों ये स्वावलंबन 2.0 क्या है ये आपको समझ में नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि ये अभी थोड़े दिनों बाद लॉन्च होगा, थोड़े दिनों बाद इसकी इन्फॉर्मेशन हमारे पास में बाहर आएगी। लेकिन कहोगे अगर ये 2.0 है तो इससे पहले 1.0 भी आया होगा जिसको हम केवल स्वावलंबन बोल रहे होंगे। बिल्कुल सही। तो इससे पहले यानी पिछले साल स्वावलंबन भी आया है, उसको इंट्रोड्यूस किया गया था। इसका जो मेन मकसद है वो ये है कि जो भारत का डिफेंस सेक्टर है ना, उस डिफेंस सेक्टर को बहुत ज़्यादा स्ट्रांग बनाया जाए, मजबूत बनाया जाए। क्योंकि हम लोग की जो डिपेंडेंसी आज के समय पर अलग-अलग देशों के ऊपर जो हम निर्भरता है वो बहुत ज़्यादा है, उसको हम धीरे-धीरे कम कर रहे हैं, specially for the defence sector. काफ़ी सारे हथियार हम अलग-अलग देशों से परचेस करते हैं, तो अभी यहाँ पे फोकस ये है कि वो जो हथियार है वो परचेस करना बंद करें, अपने देश में हम खुद से उसको बनाएं, उसका प्रोडक्शन करें, उसकी मैन्युफैक्चरिंग करें। तो इसके लिए यहाँ पर ये जो स्प्रिंट इनिशिएटिव है वो स्टार्ट किया गया था। क्या था स्प्रिंट इनिशिएटिव, वो सब कुछ मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। फिलहाल जो ये स्वावलंबन 2.0 है इसकी बारे में जो इन्फॉर्मेशन है वो हमें अगले सप्ताह मिलेगी, ऐसा यहाँ पर राइटर बता चुके हैं। 4 या 5 अक्टूबर में हो सकता है इसकी इन्फॉर्मेशन हमारे सामने आए, तो जब आएगी इन्फॉर्मेशन तब डिस्कस कर लिया जाएगा। फिलहाल अभी यहाँ पर जो केवल स्वावलंबन है उसके बारे में हमारे लिए जानना ज़रूरी है। तो मैं आपको बताता हूँ एग्जैक्टली हुआ क्या था। पिछले साल हमारे प्रधानमंत्री जी ने स्प्रिंट चैलेंज को इन्होंने अनवील किया, स्प्रिंट चैलेंज को यहाँ पे कह सकते हो लॉन्च किया। ये स्प्रिंट चैलेंज क्या था मैं आपको बताऊंगा। देखो एक सेमिनार चल रहा था एन आई आई ओ का। एन आई आई ओ नाम की एक बॉडी जो है इसका नाम है naval innovation and indigenisation organisation. तो इनका सेमिनार चल रहा था, उस सेमिनार के दौरान यहाँ पर स्प्रिंट चैलेंज को इन्होंने क्या कर दिया, अनवील कर दिया। स्प्रिंट की फुल फॉर्म है supporting pole vaulting in research and development through I D E X, N I I O and T D A C. यानी कि इस स्प्रिंट का मेन मकसद ये था कि जो इंडियन नेवी है, हमारी भारत की जो नेवी है, वहाँ पर हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा इंडिजीनियस टेक्नोलॉजी का यूज़ करें। ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग क्या करें, ऐसी टेक्नोलॉजी यूज़ करें जो हमारे देश में बनाई हुई हो, हम किसी देश से ना परचेस करें, सीधा अपने कंट्री की जो टेक्नोलॉजी है यहीं पर बनाएं, यहीं पे उसका यूज़ करें। इससे क्या होगा, इससे इंडिया का जो डिफेंस सेक्टर है वो मजबूत होगा। अब क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि अगर हम अपने डिफेंस सेक्टर में खुद अपने पैरों पर खड़े होते हैं, सेल्फ रिलायंट बनते हैं, तो इसका महत्व क्या होगा, इसका इंपॉर्टेंस क्या होगा। तो दोस्तों डिफेंस सेक्टर जो है एक सबसे इंपॉर्टेंट सेक्टर माना जाता है किसी भी कंट्री का। उसका कंट्रीब्यूशन इंडियन इकोनॉमी में भी होगा, यानी उस देश की इकोनॉमी में। फॉर एग्जांपल अभी हम इंडिया की बात करें तो इंडियन इकोनॉमी में यहाँ पर उसका एक कंट्रीब्यूशन देखने को मिलेगा।
ये जो डिफेंस सेक्टर है, ये डिफेंस सेक्टर कहीं ना कहीं हमारी इकोनॉमी को मजबूत करता है, बहुत सारा एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ को जनरेट करने का काम करता है। अभी हम लोग बहुत अलग-अलग कंट्रीज़ के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं कि भाई यहाँ से ये सामान मंगा लिया, ये हथियार इससे परचेज़ कर लिया, फ्रांस से परचेज़ कर लिया, यूएसए से परचेज़ कर लिया, रशिया से परचेज़ कर लिया। लेकिन अब क्या होगा, हम खुद से डेवलपमेंट कर रहे होंगे, खुद से मैन्युफैक्चरिंग कर रहे होंगे, तो एक तो पहले रोज़गार बढ़ रहा होगा देश में, दूसरा यहाँ पे जो हमारा बर्डन था इम्पोर्टिंग करने का, बहुत सारा पैसा हमारे देश से बाहर जा रहा था, वो यहाँ पर रुक पाएगा। और मैं आपको बता दूं जो हमारे डिफेंस इंडस्ट्री का साइज़ है, ठीक है, वो साइज़ हमारा जो इंडस्ट्री का साइज़ दो हज़ार बीस इक्कीस के अंदर में, वो कहीं ना कहीं 85,000 करोड़ के आसपास था, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे हमें पूरा का पूरा फोकस यही है कि हम अपने इस इंडस्ट्री को तेज़ी से ग्रो कर सकें, क्योंकि हमने रशिया यूक्रेन का जो ये पूरा युद्ध चला इसमें भी समझा कि भैया सेल्फ रिलायंट होना कितना ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि रशिया के ऊपर जिस तरीके से सैंक्शंस लगे हैं दुनिया भर के ऊपर में, हम लोग को वहाँ से सीख लेनी चाहिए। और रशिया ने यहाँ पर देखा कि कितनी सारी प्रॉब्लम्स दुनिया भर की साइड से आ रही हैं, वेस्टर्न कंट्रीज़ की साइड से आ रही हैं, तो अपने बलबूते पर होना। और मैं आपको बता दूं रशिया ऑलरेडी डिफेंस सेक्टर में काफ़ी मजबूत देश है और इस कॉन्फ्लिक्ट के बाद में रशिया से हम ज़्यादा डील्स भी नहीं कर पा रहे हैं। तो हमारा मेन मकसद यही कि हम खुद से अपने देश में बना लें तो वो ज़्यादा बेहतर है। उसका एक फ़ायदा नहीं, उसके अनेक फ़ायदे हैं। तो यहाँ पर हमने फोकस किया कि जो हमारा private sector, MSME, startup, innovation, ये सब कुछ हम लोग प्रमोट कर सकें अपने डिफेंस सेक्टर में। और इसके लिए यहाँ पर क्या हुआ, एक टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट फंड को लेकर आए। टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट फंड को बनाया इसलिए गया ताकि जो डिफेंस टेक्नोलॉजी है भारत के अंदर में, इसको हम लोग मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के तहत तेज़ी से प्रमोट करें, बढ़ाएं और कहीं ना कहीं इंडिया को डिफेंस सेक्टर में सेल्फ रिलायंट बनाएं। ठीक है, समझ गए। तो ये बेसिकली यहाँ पर ये सारा का सारा काम जो स्वावलंबन नाम का एक सेमिनार था बेसिकली वहाँ पर किया गया था। अब यहाँ पे जो स्वावलंबन 2.0 है ये अगले सप्ताह दिखाया जाएगा, इसमें जो भी इन्फॉर्मेशन होगी वो अगले सप्ताह शेयर की जाएगी। जो हमारी नेवी है उन्होंने यहाँ पर ये बोला है कि पिछले साल जो हम लोगों ने टारगेट्स लिए थे वो सारे के सारे टारगेट्स हम लोगों ने अचीव कर लिए हैं, बहुत सारा प्रोडक्शन हम लोगों ने किया है अपने डिफेंस सेक्टर में। ठीक है, तो ये लास्ट ईयर वाले स्वावलंबन के बारे में बात की गई, स्प्रिंट के बारे में बात की गई, एनआईआईओ के बारे में बात की गई, वो दोनों एस्पेक्ट्स मैंने कवर कर दिए हैं। तीसरा एस्पेक्ट जब न्यूज़ में आएगा तीन चार या पाँच अक्टूबर में, तब आपके साथ में डिस्कस कर लिया जाएगा। जब तक के लिए आप एनआईआईओ के बारे में थोड़ा सा और जान लो। ये national innovation and indigenisation organisation क्या है? देखो ये जो संगठन है इसको 2020 में लॉन्च किया गया था मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के थ्रू, ताकि जो यहाँ पर टेक्नोलॉजीज हैं, डिफेंस टेक्नोलॉजी, उसकी रिक्वायरमेंट जो भी हमें है उसकी रिक्वायरमेंट को फुलफिल किया जा सके। अब एनआईआईओ का मेन ऑब्जेक्टिव यही था कि नए नए जो आविष्कार हैं उसको थोड़ा बढ़ावा दिया जा सके, इंडिया के अंदर में जो सेल्फ रिलायंस है इसको हम लोग थोड़ा सा और ज़्यादा मजबूत कर सके, आत्मनिर्भर भारत का हम विजन देख रहे थे, इंडिया खुद के ऊपर डिपेंड हो सके। तो ये बेसिकली एनआईआईओ देखने को मिलेगा। ना क्वेश्चन ये है कि आज का Editorial Discussion. अब यार दोस्तों एक बात सुनो, आज के आप एडिटोरियल्स देखोगे तो सारे के सारे एडिटोरियल्स ऐसे हैं जो हमारे काम के नहीं हैं, या कुछ एडिटोरियल्स ऐसे हैं जो ऑलरेडी हमने डिस्कशन किया हुआ है। जी ट्वेंटी स्किप, ठीक है, पॉलिटिक्स स्किप। उसके बाद में वेमेन रिजर्वेशन बिल। अब वेमेन रिजर्वेशन बिल अगर पढ़ना है तो परसों वाला वीडियो देख लो, या उससे पहले तीन दिन पहले वाला बीस तारीख वाला वीडियो देख लो। हर एक वीडियो मैंने यहाँ पे इसके बारे में डिस्कशन किया, आप दो बार आंसर राइटिंग भी कर चुके हो, तो यहाँ पे वापस इस आर्टिकल को लेना एक बेवकूफ़ी होगी। फिर उसके बाद में एक आर्टिकल आपको यहाँ पर ये देखने को मिल जाएगा, ये नासा के ओसिरिस रेक्स मिशन के बारे में बात कर रहा है। परसों वाला वीडियो ओपन करो दोस्तों, ओसिरिस रेक्स स्टार्टिंग बताया। ओसिरिस रेक्स मिशन की जो एक क्लिप है वो भी मैंने काट के अपलोड कर दी है दूसरे वाले चैनल पर, उसको भी आप गो थ्रू कर सकते हो, वहाँ से भी पढ़ सकते हो कि किस तरीके से जो बेनू नाम का एस्टेरॉइड है वहाँ से नासा का जो ये ओसिरिस रेक्स मिशन है वो एक सैंपल को लेकर आया है, उसके ऊपर जो रिसर्चेस हैं वो यहाँ पर स्टार्ट कर दी गई हैं। ठीक है, तो एडिटोरियल में आज हमारे पास में कोई ज़्यादा खास एडिटोरियल इंपॉर्टेंट एडिटोरियल नहीं है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, लेकिन आपको याद होगा कल हमने एक आर्टिकल छोड़ दिया था, कर्नाटका का मॉन्यूमेंटल चैलेंज वाला आर्टिकल। आज इस आर्टिकल को डिस्कस करेंगे, कुछ प्रीलिम्स के लिए रेलिवेंट तथ्य हैं वो आपने जानना ज़रूरी है। दोस्तों हमारे पास में ना बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स आपको देखने को मिलते हैं, बहुत सारे स्मारक हैं। कर्नाटका में बहुत सारे पुराने ज़माने के मंदिर हैं, कई कई साल पुराने मंदिर आपको देखने को मिल पाएंगे। ठीक है, लेकिन क्या इनके बारे में हमारे पास में जानकारी है? नहीं है। और क्या इनको प्रोटेक्शन मिल पाई है? नहीं मिल पाई है। कुछ मंदिर ऐसे भी हैं जिनको अभी यहाँ पर वर्ल्ड हेरिटेज साइट में कवर किया गया है, लेकिन वहाँ पर कुछ मूर्तियाँ वगैरह गायब हैं, मिसिंग हैं, टूटी हैं, इस प्रकार का सिनेरियो है। तो हमें यहाँ पे कहीं ना कहीं इसके बारे में जो नॉलेज है, प्रोटेक्शन है, उन दोनों ही चीज़ों को यहाँ पर फैलाना पड़ेगा। एक कल के न्यूज़पेपर का आर्टिकल है, GS paper number one art and culture के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, लेकिन एग्जाम में दोस्तों प्रीलिम्स में आपसे क्या पूछा जाएगा मैं डायरेक्टली आपके साथ में वो शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि एग्जाम के लिए पढ़ रहे हैं हम, तो ये जानना ज़रूरी है। तो यहाँ पे बात हो रही है होयसला टेम्पल्स के बारे में। तो होयसला टेम्पल्स क्या है? ये जो मंदिर आपको होयसला में देखने को मिलते हैं, स्पेशली कर्नाटका के अंदर में, ये भारत का फोर्टी सेकेंड वर्ल्ड हेरिटेज साइट बन चुका है। जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है ना, जो कि यहाँ पे कहीं ना कहीं जो भी भारत के धरोहर हैं, बहुत पुराना है, एक उसका बहुत पुराना इतिहास है, इंपॉर्टेंस है उसका एक, तो उनको यहाँ पे वर्ल्ड हेरिटेज साइट टैग में क्लियर किया जाता है। तो यहाँ पर यूनेस्को इस लिस्ट को तैयार करता है, तो इस लिस्ट में इंडिया के total forty two world heritage sites आ चुके हैं, ठीक है, जिसको ये मान्यता मिल चुकी है। अब बोला जा रहा है कि जो ये टेम्पल्स हैं होयसला के, ठीक है, अब कर्नाटका के अंदर में तीन अलग अलग जगह हैं, बेलूर, हेलेबिद और सोमनाथपुर। इन दोनों ही जगह पर कुछ टेम्पल्स हैं जिसको हम होयसला टेम्पल्स के नाम से जानते हैं। इनको अभी इस लिस्ट में कवर किया गया और लिस्ट में कवर करते ही भारत के 42 यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट हो चुके हैं। पहली चीज़ तो आपने ये ध्यान में रखना है। इन टेम्पल्स को अगर आप देखोगे दोस्तों तो बहुत लंबे समय से ये यूनेस्को के टेंटेटिव लिस्ट में पड़े हुए थे। मतलब कहने का यह है कि अगर यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट के अंदर में किसी मॉन्यूमेंट को आना है तो उसके लिए उसको कम से कम कुछ टाइम तक टेंटेटिव लिस्ट में भी कवर होना पड़ता है। तो जो ये टेम्पल्स हैं होयसला वाले, ये टेंटेटिव लिस्ट के अंदर में 2014 से अभी तक थे। नाउ फाइनली यहाँ पर क्या हुआ, अब इनको वर्ल्ड हेरिटेज साइट की लिस्ट में कवर कर लिया गया। इसी वजह से एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको पता होना चाहिए कि जो ये होयसला टेम्पल्स हैं इनके रिगार्डिंग जो इंपॉर्टेंट की फैक्ट्स हैं वो क्या हैं।
दोस्तों इन टेम्पल्स में तीन इंपॉर्टेंट टेम्पल हैं जिनको ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट में कवर किया गया है। पहला टेम्पल है चनकेश्वरा टेम्पल, ये बेसिकली कर्नाटका के बेलूर में है। ये इस टेम्पल को बनाया गया था होयसला किंग जिनका नाम था विष्णुवर्धन, इन्होंने यहाँ पर इसको तैयार किया था। चोलास के ऊपर जीत हासिल की थी इन्होंने 1116 एडी में। उसके बाद इस टेम्पल को बनाया, जिस टेम्पल का फोटो आप बराबर में देख पा रहे होंगे। ठीक है, बेलुरु उस समय पर वेलापुरी, वेलूर और बेलापुर के नाम से भी जाना जाया करता था। ये पूरा का पूरा जो बेलूर है, बेलूर है, बेलुरु है बेसिकली, ये यागाची रिवर के जस्ट किनारे आपको स्थित देखने को मिलेगा। होयसला जो एम्पायर था, पूरा जो एम्पायर था होयसला का, अगर मैं आपको दिखाऊं तो होयसला एम्पायर बेसिकली इस तरीके से आपको ये देखने को मिलेगा। ठीक है, यहाँ पे हुआ करता था कर्नाटका, तमिलनाडु में ये जो होयसला एम्पायर है वो फैला हुआ था। तो इस एम्पायर की कैपिटल हुआ करता था यहाँ पर ये बेलुरु। वहीं पे इस टेम्पल को बनाया गया था किसके थ्रू? होयसला किंग विष्णुवर्धन जी के थ्रू। ये जो टेम्पल है इसका एक स्पेशल फीचर है कि ये स्टार शेप में, आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर एक जो स्टार है वो बना हुआ है। ठीक है, और ये जो टेम्पल है ये लॉर्ड विष्णु जी को डेडिकेट किया गया है। ये एक मेन टेम्पल कॉम्प्लेक्स है पूरे बेलूर के अंदर में। आगे आते हैं, होयसला का टेम्पल, एक दूसरा जो टेम्पल है वो हेलेबिद में है। ये वाला पहला टेम्पल है जिसको इसे अभी वर्ल्ड हेरिटेज साइट में कवर किया गया है, जिसका नाम चनकेश्वरा टेम्पल है। दूसरा होयसला, सॉरी होयसलेश्वरा टेम्पल है, ये हलेबिद में है। ठीक है, अब ये जो टेम्पल है इसमें दो श्राइन्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। ये टेम्पल कह सकते हो एक शिव टेम्पल है। ठीक है, एक शिव मंदिर है जो कि होयसलास के थ्रू बनाया गया था। और इसका जो स्कल्पचर है, इसका जो पूरा डिज़ाइन अगर आप देखोगे दोस्तों तो यहाँ पे शिवा के अलग अलग एस्पेक्ट्स को यहाँ पर डिफाइन करता है। प्लस इस पूरे टेम्पल के अंदर में कई सारे ऐसे सीन्स लगाए गए हैं जो रामायण, महाभारत और भगवत पुराण से लिए गए हैं। हलेबिद टेम्पल की अगर वॉल को आप देखोगे तो यहाँ पर अलग अलग जो टेम्पल्स है वो छोटे छोटे टेम्पल्स और भी नज़र आते हैं, ऐसा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। प्लस उस समय पर यहाँ पर एक ऐसा कुआं भी है स्टेप्ड वेल के साथ में, जिसमें एक पेड़ियाँ वगैरह बनी हुई हैं। फिर उसके बाद में तीसरा जो टेम्पल है जिसको अभी इस लिस्ट में कवर किया गया है वो है केशव टेम्पल ऑफ सोमनाथपुर। ठीक है, अब ये जो टेम्पल है दोस्तों ये बहुत ही सुंदर त्रिकुट टेम्पल है जो कि कृष्ण जी को डेडिकेट किया गया है। जो कृष्ण जी के तीन फॉर्म्स हैं, जनार्दन, केशव और वेणुगोपाल, उनको यहाँ पर ये टेम्पल डेडिकेट किया गया है। इस टेम्पल पे ढेर सारी नक्काशियाँ हुई हुई हैं, बहुत ही सुंदर सा यहाँ पर आप देख पाओगे। उस ज़माने में बहुत ही ज़्यादा पैटर्न के बेसिस पर यह जो पूरी मैन्युफैक्चरिंग है या फिर कह सकते हो ये जो कला है वो की गई थी, कलाकारी की गई थी। तो यहाँ पर बोला यह जाता है तीन आइडल हैं, तीन आइडल क्योंकि कृष्ण जी के तीन फॉर्म जो हैं वहाँ पर ये उनको डेडिकेट किया गया है, जनार्दन, केशव और वेणुगोपाल। जो मेन केशव आइडल है, जो मेन केशव की मूर्ति है वो यहाँ पर मिसिंग है, और जनार्दन और वेणुगोपाल की जो मूर्ति है वो थोड़ी थोड़ी डैमेज हो चुकी हैं। ठीक है, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। आगे आते हैं, अब ये तो बात हो गई इन तीनों टेम्पल्स की। तो ये बेसिक चीज़ें हैं जो एग्जामिनेशन पूछी जाएंगी, तीनों टेम्पल्स के बारे में अपने एग्जाम पर्सपेक्टिव से ध्यान रखना है। आप थोड़ा सा बात करेंगे होयसला आर्किटेक्चर के बारे में। होयसला का आर्किटेक्चर कैसा था? होयसला के मंदिर जो बनाए गए थे दोस्तों ये ट्वेल्थ और थर्टीन सेंचुरी सी के समय पर बनाए गए थे। उस समय पर अपना एक यूनिक आर्किटेक्चर स्टाइल अपनाया जा रहा था होयसला डायनेस्टी के अंदर में। और जितने भी यहाँ पर टेम्पल्स आपने देखे हैं, ये तीनों टेम्पल्स, ये तीनों ही temples archaeological survey of India के अंदर में हैं, इनके प्रोटेक्शन के अंदर में, इनके निगरानी में अंदर में, यानी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया उनकी सुरक्षा कर रहा है। इन टेम्पल के अंदर में तीन की एलिमेंट्स हैं, यानी तीनों टेम्पल्स को देखोगे तीनों चीज़ें कॉमन है। क्या क्या कॉमन है? मंडप, विमान और स्कल्पचर।
यानी कि अगर आप टेम्पल को देखोगे, ये जैसे होयसला वाला टेम्पल है, लास्ट वाला जो कृष्ण जी वाला टेम्पल है, यहाँ पर आप देख पाओगे ये मंडप है, ये ओपन मंडप है जहाँ पे लोग खड़े होकर प्रेयर वगैरह कर सकते हैं, है ना। उसके बाद ये जो ऊपर साइड में देख रहे हो ये दो विमान आपको नजर आएंगे, ये तो यहाँ पर मेंशन किया गया है, ये हमारे विमान हो गए, मंडप हो गए, और अंदर स्कल्पचर्स आप देख पाओगे, बहुत ज़्यादा कलाकारियाँ, नक्काशियाँ बनाई गई हैं, छोटी छोटी मूर्तियाँ बनाई गई हैं। पूरे टेम्पल पे अगर आप देखोगे तो ढेर सारी छोटी छोटी मूर्तियाँ बनी हैं कुछ इस प्रकार की। तो ये तीन चीज़ें कॉमन थी इन टेम्पल्स के अंदर में होयसला स्ट्रक्चर के दौरान। अब ये जो होयसला स्ट्रक्चर है, ये पूरी डायनेस्टी थी, पूरा एम्पायर चल रहा था। थोड़ा सा उस एम्पायर के बारे में बात कर लेते हैं। जो ये पूरा एम्पायर था होयसला एम्पायर, इसका ओरिजिन कैसे हुआ, राइज कैसे हुआ। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो पूरा एम्पायर था ना, इसने कर्नाटका तमिलनाडु के काफ़ी सारे रीजन को गवर्न किया लगभग 300 साल तक, थ्री सेंचुरीज तक, ठीक है। जो पहले किंग थे यहाँ पर वो हिल नॉर्थ वेस्ट से निकल कर आते थे, और कह सकते हो कि जो इस डायनेस्टी के इस एम्पायर के पहले किंग थे वो यहाँ पर हलेबिड, हलेबिड जो आज के समय पर बेसिकली कर्नाटका के नाम से जानी जाती, कर्नाटका में हलेबिड के नाम से जानी जाती है, वो जगह थी, वहाँ से निकल कर आते थे। वो उस समय पर कैपिटल हुआ करती थी होयसला एम्पायर की। बाकी होयसला की एम्पायर की अगर आप पॉलिटिकल हिस्ट्री देखना चाहते हो तो कुछ बेसिक चीज़ आपको बताता हूँ जो ये होयसलास थे, ठीक है। ये बहुत ही पॉपुलर रूलर हुआ करते थे। होयसला डायनेस्टी बहुत सारे किंग्स की वजह से जानी जाती थी। जैसे यहाँ पर आप कह सकते हो कि उन रूलर में जो सबसे बड़े रूलर हो गए विष्णुवर्धन, ठीक है, विष्णुवर्धन के साथ यहाँ पर वीरा बल्लाल टू हो गए, वीरा बल्लाल थ्री हो गए, तो ये इंपॉर्टेंट रूलर्स थे। जैसे विष्णुवर्धन की बात करेंगे तो विष्णुवर्धन जी यहाँ पर बित्ती देव के नाम से भी जानते थे। एक होयसला डायनेस्टी में बहुत ही ज़्यादा ग्रेटेस्ट किंग के तौर पर वो माने जाते थे। रिलीजन और कल्चर की अगर हम बात करेंगे, जो पूरी होयसला डायनेस्टी थी ये कहीं ना कहीं अलग अलग रिलीजन को, जैसे हिंदुइज्म, जैनिज्म और बुद्धिज़्म, इन्हीं चीज़ों को अपना रही थी, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जो जैसे किंग विष्णुवर्धन थे तो स्टार्टिंग में तो ये जैन थे, लेकिन धीरे धीरे यहाँ पर ये वैष्णव वैष्णविज्म में कन्वर्ट हो गए। जो हमारे साधु रामानुजय थे, ठीक है, उनके इन्फ्लुएंस के अंडर में ये वैष्णव वैष्णविज्म को अपना लिया था इन्होंने। तो ये रिलीजन और कल्चर यहाँ पर फॉलो किया जा रहा था होयसला डायनेस्टी के अंदर में। तो ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन हो गई। अब दोस्तों आप देख पाओगे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन कैसे पूछा जा गया है। 2012 में एक क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन ये था, द नागरा, द्राविडा और वेसरा। नागरा, द्राविडा और वेसरा, ये तीनों चीज़ें क्या हैं? ऑप्शन नंबर ए, क्या ये तीन मेन रेशियल ग्रुप्स हैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट के? या ऑप्शन नंबर बी, क्या ये तीन मेन लिंग्विस्टिक डिविजन्स हैं हमारे देश के? या ऑप्शन नंबर सी, क्या ये तीन मेन स्टाइल हैं भारत के टेम्पल आर्किटेक्चर के? या ऑप्शन नंबर डी, क्या ये तीन मेन म्यूजिकल घरन्स हैं जो कि इंडिया में पॉपुलर हैं? तो उसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, ये बेसिकली इंडियन टेम्पल आर्किटेक्चर, आपने सुना होगा ना, Nagara style architecture, Dravida style architecture, तो ये बेसिकली इंडियन टेम्पल आर्किटेक्चर के स्टाइल है। तो होयसला भी बेसिकली एक टेम्पल आर्किटेक्चर स्टाइल है, इस वजह से यहाँ पे आपने ध्यान में रखना है। होयसला के टेम्पल्स में ये तीन चीज़ें कॉमन हुआ करती थी, मंडप, विमान और स्कल्पचर। ये मैंने आपको आर्ट एंड कल्चर के बेसिस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बता दिया है।
बाकी दोस्तों ये था आज का हमारा पूरा का पूरा डिस्कशन। वैसे मैंने आपको बताया एडिटोरियल हमारे लिए इतना काम का नहीं है। तो आज का मेंस का क्वेश्चन क्या है, तो मेंस का क्वेश्चन ऑलरेडी मैं आपको दे चुका हूँ अफ्सपा एक्ट के बाद में जो मेंस का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है 2015 का, इसी का आंसर आपने लिखना है। ठीक है, क्वेश्चन क्या था कि भाई आपने एक बार मैं आपको फिर से एक्सप्लेन कर देता हूँ। जो हमारे ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं वो लगातार जो ये अफ्सपा एक्ट है इसकी निंदा करते हैं, बोलते हैं कि ये जो एक्ट एक ड्रैकोनियन एक्ट है, ज़बरदस्ती लाया जा रहा है, लागू, लागू किया जा रहा है लोगों के ऊपर, इससे बहुत सारे ह्यूमन राइट अब्यूज़ हो रहे हैं, जो हमारी आर्म्ड फोर्सेस है वो ह्यूमन राइट वॉयलेशन कर रही है, ऐसा यहाँ पे लगातार ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट के थ्रू बोला जा रहा है। तो यहाँ पर क्यों बहुत सारे लोग इस अफ्सपा एक्ट के खिलाफ खड़े हैं, पहले तो वो बताना है, फिर आपने इवैल्यूएट करना है कि भाई यहाँ पर जो हमारा सुप्रीम कोर्ट है वो इसके रेफरेंस में क्या बोलता है। ठीक है, तो 250 शब्दों में इसका आंसर लिखना और आंसर लिखने के बाद में कहाँ पे सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, वहाँ पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education mains group. जैसे ही आप फुल फॉर्म लिखोगे आपको मेरा टेलीग्राम चैनल मिलेगा जहाँ पर 70,000 से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। आप भी जुड़कर अपने आंसर्स को लिखकर सबमिट कर सकते हो। और उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अपने आंसर को लिखकर जब आप सबमिट करोगे तो साथ ही साथ में आपने दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं। जब आप सभी लोग दो दो आंसर्स को रिव्यू करोगे तो बहुत सारे फायदे होंगे आपको भी और सामने वाले को भी। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे जो आप अपने नोट्स में इंक्लूड कर सकते हो। सामने वाले के आंसर में अगर कोई मिस्टेक होती है तो आप उनको बता सकते हो कि यहाँ यहाँ पर इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है। ठीक है, तो ये चीज़ आपने ध्यान में रखना। तो ये हमारा आज का मेंस का क्वेश्चन हो गया, ये पूरा डिस्कशन हो गया। बाकी दोस्तों आते हैं हम लोग अपने प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन पर। तो आपसे यहाँ पे पूछा गया था सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को लेकर। दो स्टेटमेंट है, बताओ दोनों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। केवल दूसरा वाला स्टेटमेंट सही है, पहला वाला गलत है, क्योंकि जो हमारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, जो, जो टोटल 17 गोल्स हैं, इन्हें हमें 2030 तक अचीव करना, ये सही बात है। तो सेकंड स्टेटमेंट सही है, पहला गलत है, that is why option number B two only is the correct answer. Now दोस्तों ये था हमारा पूरा का पूरा डिस्कशन। आई होप आपको मजा आया होगा, बहुत कुछ जानने को मिला होगा। जैसे मैंने बोला एडिटोरियल काम के नहीं है तो आप उनको स्किप कर सकते हो, इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। नाउ मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।